चिंतन को सीमा पार ले जाने के लिए। चिंतन को सीमा पार कईसे ले जाना है। पर हम चर्चा करेंगे सीमा पार क्यों चर्चा ले जाना है ये बहुत किस कारण से हमें ले जाना है पहले इस बिंदु पर हम बात करते हैं ये एक जगह में चर्चा ये आती है कि विश्णु जी का जो चार पाद हैं उसमें तीन पाद दिखाई नहीं देते हैं ये एक पाद प्रुथ्वी का है और यह प्रुथ्वी जिसके ऊपर हम खड़े हैं वो ज्योतिश के आधार पर भी और विज्यान के आधार पर भी इसका जो आविर्भाव हुआ वो दो सव करोड बर्ष पहले तो इस बीच में हमने जितना समय बिता दिया यह दो सव करोड वर्ष जो बीते हैं और उसमें से थोड़ा सा हिस्सा मैंने पचास हजार वर्ष एक लाख वर्ष दो लाख वर्ष तीन लाख वर्ष यदि इतने का भी हम चिंतन नहीं कर पाएंगे तो हम जो प्रकृती का तत्व हैं वेद प्रकृती का गूंज हैं वेद और वेद अनंत हैं अपवरुष यह हैं सत्य हैं तो इन सभी बातों को हम सिध्ध कैसे कर पाएंगे यदि हम चिंतन को सीमित रखेंगे और सोचेंगे कि हम कैसे सोचें तो यह बहुत बड़ा समस्या हो जाएगा हमारे अन्यवेशन में हमारे सोध में बहुत बार हां आपको भी हमें भी चिंतन एक बार हमको कहेगा जब हम कहेंगे मरियादा पुर्शोत्तम राम एक बार अवतार लिये थे आधवा बार बार अवतार लिये थे जितने त्रेता बीते हैं तब से आज तक हर एक त्रेता में श्री राम अवतार लिये थे और वो आवतार वैसे ही था वही दशरत थे राजया दशरत और वैसे ही कईकेई थी और कईकेई के कारण फिर स्री राम हर एक आवतार में हर एक बार के आवतार में वो वनवास किये थे तेन पर चिंतन करते वक्ता हमें बहुत बार लगेगा कि हम कोई पाप कर रहे हैं या दुष्टता कर रहे हैं ऐसे तो चिंतनाना स्वभाविक हैं किन्तु यदि आप सत्य को सिध्ध करना चाहते हैं भारत को विश्वगुरू सिध्ध करना चाहते हैं आधवा भारत चिंतन का गढ़ रहा यहाँ पर कोई भी पहलू छूटा नहीं था जो वैदिक विज्ञान में उपलब्ध हैं या आप बाद बताना चाहते हैं तो आपको चिंतन करते वक्त सीमा आयें तोड़नी पड़ेंगी हम जितने बार भी मर्यादा पुर्शोतन राम का अवतार हुआ उतने बार हम यही कह रहे हैं कि रामो विग्रहवान धर्माहा वह धर्म का प्रितिमूर्ती था और धर्म को स्थापित करने के लिए वो पैदा हुए थे तो यह एक बार नहीं हम यहाँ पर हमारे चिंतन में वर्तमान में हम यह कहते हुए चलते हैं कि वो जब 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 ऐसे आवश्यक्ता हुई आधवा जब जब त्रेता प्रारंभ हुआ और जब जब धर्म का एक चरन ख्षीन हुआ तब तब राम पैदा हुए थे फिर इसी प्रकार से स्रीकृष्ण नहीं तो जब गीता में स्रीकृष्ण कहते हैं यदा यदा ही धर्मस्या गलानिर भवति भारता अभ्यत्थानम धर्मस्या तदात्मानम सुरुजाम्याम इस बात का कोई अस्तित्व नहीं रहेगा एक बार स्रीकृष्ण एदि आवतार लिया और उस अवतार एक अवतार में स्री कृष्ण को ये कहने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगी कि मैं बार-बार अवतार लूँगा तो बार-बार दूसरे रूप में अधवा बार-बार जब-जब द्वा पर आएगा तब-ब स्री कृष्ण अवतार लेंगे यही मानना पड़ेगा तो यानि यहां पर हमारे चिनतन स्तर को सीमा को हमें हमारे ही कलपनावं से अतीत हमारे ही कलपनावं से आगे ले जाना होगा और इसमें समय नहीं है हम एक बार ऐसे बैठे के सोचना चालू करते हैं तो हाँ धीरे-धीरे चलेंगे तो हमारे लिए न जाने कितने वर्श लग जाएंगे कितने युग लग जाएंगे कि हम अंतिमुस निचोड तक पहुंचने के लिए इसलिए सोचिए चिंप नम्य में तेजी लिए कि आई पाहले हम इस चीज को स्विकार कर लेते हैं मान लेते हैं कि जब जब क्रित युग का समाप्ति हुआ जब जब त्रेता प्रारंभा हुआ और जब धर्म का एक चरण क्षेन हुआ तब तब कि राम का अवतार हुआ और वहां पर श्री राम के जो चरित्र है उसको देखने के मात्र से ही लोग पहचान लेते थे कि हाँ हम अधर्म के वर जा रहे हैं अब हमको रामवत्त भवितव्यम यानि राम जैसे बनना है तो वहां पर अपने आचरण मात्र से ही राम समझा देते थे कि हाँ तुम आचरण में धर्महीन हो रहे हो और धर्म के वर आ जाओ यह परियाप्त था वहां यानि यह उसर बार-बार आ रहा था जो उदाहरन पिछले कड़ी में मैं सेव का दे रहा था वही उदाहरन है यहां तो हम क्या करते हैं कि कोई फल है थोड़ा सा इससा यह थी खराब हुआ तो उतना काटके हम उसका सेवन कर लेते हैं और यह थी आधा खराब हुआ तब भी क काट लेंगे तीन चयुड़ाई में हम बहुत कम ही उसको काथई है थी आई इन ग्रते ऑख कम बिद दिवय मैं क्या है человек का मान क्या तो यही हमें एक बात और हमारे सामने गुथी को सुलजाने का एक रास्ता बता रहा है जब धर्म पूरे के पूरा चारों चरणों से चल रहा था अरधात आपके हाथ में जो फल है वो एकदम कहीं से भी थोड़ा भी सड़ा नहीं है तो वो बहुत दिन चलेगा तो 4800 दिव्यवर्ष जब उसमें एक ठोड़ा हिस्सा सड़ना चालू हुआ तो वो जो उसको खराब होने की जो क्रम है वो तेजी से चलने लगेगा तो वहाँ पर धर्म जहां तीन चरणों का आगया वहाँ पर 3600 दिव्यवर्ष और फिर जब आधा खराब हुआ तो उसको खतम होने में ज्यादा समय नहीं लगेगा तो वहाँ पर 2700 दिव्यवर्ष और जब 3400 दिव्यवर्ष अड़ गया तो वहाँ 1200 दिव्यवर्षों का ही कली है और चारों वोर हम कहते हैं कि ये कलीवग हैं भियya कलीवग हैं धर्म नामक कोई चीज नहीं है तो अर्धात अरिशडवर्ग कामक्रोथ लोफ मोहमद माथसर ये ये जो अरिशडवर्ग है तो अब इसे नाचना चालू कर देते हैं जहां देखो वहां धोका दड़ी हैं, जहां देखो वहां हमें लगता है कि यह ऐसे गलत किया है, यह ऐसे गलत किया है, तो यह कली का लक्षन है, तो एक चक्र है, हमें इस चीज को पहचानना होगा, सुरू में ही हमारी बात हुई थी कि काल का मने एक फ्रेम जैसे हैं, वो स् चलता रहेगा चलता रहेगा और उस समय के तक चलता रहेगा तो फिर आगले कड़ी में हम इसी बात को बढ़ाने का प्रयास करते हैं आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं और चिंतन के सीमा को तोड़ने का प्रयास करते हैं और चिंतन को और गहराई से बढ़ाने की चिंतन की गहराई बढ़ाने का प्रयास करते हैं तब तक के लिए थन्यवाद